श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, एक बार कौरव और पांडव गेंद खेल रहे थे। अब जैसा कि आप सबको मालूम है कि इनमें भीम बड़े चंचल प्रवृत्ति के थे। खेल में मनोविनोद करना इन्हें बहुत अच्छा लगता था। जब गेंद भीम के पास में आ गई, तब भीम ने क्या किया, एक ऐसा टोला मारा कि गेंद उछलती हुई और पास के एक कुएँ में जाकर के गिर गई। सब लोग भीम को डांटने लगे, तुम हर हमेशा सबको परेशान करते हो अपने कार्यों के कारण। अच्छे खेल रहे थे, क्या ज़रूरत थी तुमको गेंद में ऐसा टोला मारने की? अब कुएँ में गिर गई, कौन निकालेगा? ऐसा सब आपस में लड़ और झगड़ रहे थे। उनका लड़ना और झगड़ना भी स्वाभाविक था, क्योंकि बचपन में खेलने की वस्तुएँ ही बच्चों की संपत्ति होती है। और जब संपत्ति का नाश हो जाए, नुकसान हो जाए, तो दुख होना भी स्वाभाविक होता है। इसीलिए कौरव और पांडव सभी मिल करके और बड़ा दुख मना रहे थे कि अब हमारी प्रिय गेंद जो थी वो कुएँ में गिर गई, कैसे निकलेगी। फिर धीरे धीरे सबने अपने अपने अलग अलग प्रयास किए। दुर्योधन ने भी प्रयास किया, दुशासन ने भी गेंद निकालने का प्रयास किया, धर्मराज, अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव सबने उस गेंद को निकालने का प्रयास किया, परंतु गेंद कुएँ से बाहर ना निकली। इतने में कोई एक महान योद्धा उस कुएँ के पास में आए। बच्चों को वहाँ पर उदास बैठे हुए देखकर उन महान योद्धा ने पूछा, हे पुत्रो, बताओ तुम्हारी उदासी का क्या कारण है और मैं तुम्हारे लिए कौन सा प्रिय कार्य करूँ? यदि मेरे योग्य कोई काम होगा तो मैं अवश्य ही तुम्हारी उदासी को दूर करने की कोशिश करूँगा।
तब धर्मराज कहने लगे, हे महानुभाव, आप जो भी हैं, हमारे पूजनीय हैं, हमारी गेंद इस कुएँ में गिर गई है और हमने लाख कोशिश की, वह गेंद हमसे ना निकली। अब हम कैसे खेलेंगे? इसी चिंता में हम सब लोग लगे हुए हैं। तब वे आगंतुक महानुभाव हंसने लगे, बच्चों से कहा कि आप एक काम करें, एक मुट्ठी लकड़ी की सींक ले आएँ। तब कौरव और पांडव, एक मुट्ठी लकड़ी की क्या बात है, सब जो है बहुत सारी सीकों को लेकर के और उन महानुभाव के पास में आ गए। उन महानुभाव ने उन सभी सीकों को इकट्ठा किया और मंत्र से अभिमंत्रित करके और कुएँ में उन सीकों को छोड़ दिया। वहाँ पर एक बड़ा ही आश्चर्य घटित हो गया। वे सीकें जो कौरव और पांडवों ने ला करके उन महानुभावों को दी थी, उन महानुभाव ने उन सीकों को अभिमंत्रित किया और अभिमंत्रित करने के पश्चात उन्हें कुएँ में छोड़ दिया। वे सभी सीकें एक विशेष आकार को ग्रहण करके और कुएँ में प्रविष्ट हो गई, यानी कुएँ में चली गई। और थोड़ी ही देर के बाद उन सभी सीकों के उस विशेष आकार के ऊपर वो गेंद रखी हुई कुएँ से बाहर आ गई। यानी वे सभी सीकें उस गेंद को साथ में लेकर के और कुएँ से बाहर आ गई। कौरव और पांडवों को बड़ा आश्चर्य हुआ। हमने इतनी कोशिश की, गेंद हमसे न निकली। इन महानुभाव ने लकड़ी की सीकों के सहायता से गेंद को बाहर निकाल लिया। निश्चय ही यह महानुभाव कोई बड़ा जादू जानते हैं। तब वे सभी कौरव और पांडव उन महानुभाव से प्रार्थना करने लगे, हे प्रभु, आप जो भी हैं हमारा दंडवत स्वीकार करें और हम ऐसा भी निवेदन करते हैं कि जब आप यहाँ हस्तिनापुरी में आए हैं तो हमारे जो पितामह श्री भीष्म पितामह हैं, उनसे भेंट किए बिना यहाँ से ना जाएँ।
हम आपके यहाँ पधारने की सूचना उनको शीघ्रातिशीघ्र देने के लिए जा रहे हैं। वे सभी कौरव और पांडव पितामह भीष्म के पास में पहुँचे और जो घटना कुएँ के ऊपर घटी थी, वह सभी घटना पितामह भीष्म को कह सुनाई। बच्चों की बात सुनकर पितामह भीष्म विचार करने लगे कि ऐसा कला और कौशल तो आचार्य द्रोण के अलावा कोई दूसरा व्यक्ति नहीं दिखा सकता है। निश्चय ही हमारे इस नगर में आचार्य द्रोण पधारे हुए हैं। ऐसा विचार करने के पश्चात पितामह भीष्म बच्चों से कहने लगे कि हे पुत्रों सुनो, वे जो महानुभाव कुएँ की जगत के ऊपर बैठे हुए हैं, उन्हें ससम्मान मेरे पास में लेकर के आ जाओ। ध्यान रखना, मार्ग में उन्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं होना चाहिए। पितामह भीष्म की आज्ञा पाते ही कौरव और पांडव कुएँ की जगत के ऊपर बैठे हुए आचार्य द्रोण के पास में पहुँचे। हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि पितामह भीष्म आपसे मिलना चाहते हैं। आचार्य द्रोण बालकों के आग्रह को स्वीकार करते हुए और भीष्म पितामह के पास में पहुँच गए। तब पितामह भीष्म ने द्रोणाचार्य के चरणों की पूजा की और निवेदन किया कि हे प्रभु, आज से आप इन कुरुकुल के बालकों को सभी प्रकार के शस्त्र अस्त्र चलाने की विद्या देने का कष्ट करें। गुरु द्रोणाचार्य जी महाराज ने पितामह भीष्म के इस आग्रह को स्वीकार कर लिया और उसी दिन से महाराज श्री गुरु द्रोणाचार्य कौरव और पांडवों के गुरु के रूप में प्रसिद्ध हुए। बंधुओं, आपको यह कथा कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।